आरजीकर मेडिकल कॉलिज में हुए उपद्रव और्टूर्ट फोर्ड के बाद दीजभर में विरोध प्रदेशन की आग एक बर फिर भढ़क गई है कुलकता, रीप मडरकीज और अस्पताल पर हुए हमले के खिलाब IMA यानि इंडियन मेडिकल असोसीशन ने 17 अगस को देश वापी हरताल का एलान किया है IMA की ओर से जारी बयान में कहा गया है की आरजीकर मेडिकल कॉलिज में हुई कुरूरता और इसका विरोध कर रहे चात्रों के साथ की गई गुणनकरदी के बाद IMA ने 17 अगस जनिवार सुबा 6 बजे से 18 अगस रविवार सुबा 6 बजे तक 24 घंटे के लिए हरताल की गोशड़ा की है इस दोरान OPD समेट सभी स्वास्त सुईधाय बन रहेंगी एमरजन्सी सेवाओं पर इस हरताल का असर नहीं होगा IMA ने अस्पतालों को सेव जोन घोशित करने के लिए ही सरकार से सेंटल प्रोटेक्शन एक्ट को तुरंट लागू करने की मांग की है कुलकता के अस्पताल में मचे उतपात के बाद FORDA यानी Resident Doctor Association ने भी एक बार पर हरताल का एलान कर दिया है FORDA की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि सरकार काम के दुरान स्वास्ते कर्मियों की सुरक्षा सुनिश्टित नहीं कर पा रही है इस मामले में केंदर और राज्य सरकार दोनों ही विफल रही है जिसकी हम कड़ी निंदा करते हैं हाल के घटना करम की कमभीरता और न्याय की मां को देखते हुए हमने तुरंत प्रभाव से हरताल फिर से शुरू करने का फैसला किया है देश भर में गुरुवार के दिन प्रदशन हुए तो वहीं देर शाम केंडल मार्च निकाले गए हमने लोगों को सेफ्टी चाहिए सिक्EMA हरे हम काम नहीं कर पाएंगे क defender को सियार पयर मंग रहें दिमांड वही है के प्रॉपर सेजिब पुलिस से कुछ नहीं होता है कि मोगे शा again सा प्राव कर दिया जो हम चारे विपने सुज़त्स कर दिया और तो और हमारे वहां के आपके कुलीक को बहुत सदा सिक्योरिटी ग्रेट हुआ है हमको जो लोग रहा है उसको जक्तिस जितना मिलना चाहिए जक्तिस अब पिक मिला नहीं है वो पहली बात है, सो हमारा पहला एम होता है जा हम इसको जक्तिस दिलाएं ये तस्वीर दिल्ली की है, देर शाम एम्स के रेजिडेंट डॉक्टर पोस्टर और बैनर लेकर सड़क पर उत्रे इनसाफ और सुरक्षा की मांग को लेकर दिल्ली के इंडिया गेट पर आज शाम बरिस्तर पर डॉक्टर्स के इंडर मार्च की तैयारी कर रहे हैं देश वापी अस्पताल की वज़े से दिल्ली समय देश के तमाम सरकारी अस्पतालों में स्वास्ते सेवाएं ठप हो सकती है प्योर रिपोर्ट क्रैम तक